तो गाइस पहले MG ने ना अपनी जो ग्लोस्टर है उसको black storm के अंदर में लॉन्च किया था। अब जो है इन्होंने जो हेक्टर आती है इसको भी black storm के अंदर में लॉन्च कर दिया है। और जो इसका प्राइस है 13.99 लाख रुपीस से स्टार्ट होता है। हेक्टर का प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ बेस वेरिएंट की। जो इसका top of the line variant है, अगर उसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो 25 लाख के लमसम में चला जाएगा। हेक्टर के अंदर में क्या है, एक हेक्टर प्लस भी आती है, उसके अंदर में आप लोग को 6 सीटर और 7 सीटर दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। आज की वीडियो में बताऊंगा कि इस black storm हेक्टर के अंदर में क्या क्या चीज़ें जो है चेंजेस कर दी हैं और गाड़ी के अंदर में कौन कौन से फीचर जो है आप लोग को मिल जाते हैं। अगर आप इस black storm को लेना चाहते हैं ना तो पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन दोनों के अंदर में आप लोग को मिल जाएगी। और डीजल इंजन के अंदर में सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलेगा। वहीं जो इसका पेट्रोल इंजन आता है उसके अंदर में आप लोग को ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन CVT के साथ में और मैनुअल ट्रांसमिशन भी जो है इस गाड़ी के अंदर में मिल जाएगा। और हेक्टर के साथ साथ में आप लोग क्या है हेक्टर प्लस के अंदर में भी black storm मिल जाएगा। जो हेक्टर का यहाँ पे इंट्रोडक्टरी प्राइस रखा गया है वो 21.24 लाख रुपए यहाँ पे रखा गया है। और जैसे आप इसका वेरिएंट लेना चाहते हैं तो सिर्फ black storm जो है एक ही वेरिएंट के अंदर मिलेगी, शार्प प्रो के अंदर। जैसे आप इस black storm की की देखोगे ना तो यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं है, वही लॉक अनलॉक और टेलगेट को ओपन करने के लिए स्विच मिलता है। और जो दूसरी की है वो भी आप लोग को यहाँ पे बिल्कुल सिंपल ही मिलती है। जैसे ही मैं इस गाड़ी को लॉक करूंगा एक बार आवाज़ करती है, ORVMs वगैरह देखो इसको फोल्ड ही पड़े थे। और अनलॉक करने पर ये गाड़ी कोई भी आवाज़ नहीं करती है, DRLs जो है गाड़ी ग्लो कर जाते हैं और जो ORVMs हैं वो इस गाड़ी के यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। अब ब्लैक कलर के आने के बाद में जो इस गाड़ी की लुक है भाई काफ़ी बेहतरीन सी हो गई है। और जो ये हेक्टर है ना पहले भी ब्लैक कलर के अंदर में आ जाती थी, पर अब कंपनी ने इसको black storm के नाम तो किया ही किया है। ऊपर से जो अलॉय व्हील्स हैं और जो चीज़ें हैं ना और भी जो एक्स्ट्रा चीज़ें बच जाती हैं उनको भी ऑल ब्लैक कलर के अंदर में कर दिया है। तो ये चीज़ देखने में गाड़ी के अंदर में बहुत ही ज़्यादा शानदार सी लग रही है। जैसे आप इस गाड़ी की रेडिएटर ग्रिल देखो, ये पहले क्या थी क्रोम के अंदर में मिल जाती थी, पर अब जो है ये स्मोक क्रोम जो है इसके अंदर में यूज़ कर रखा है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा शानदार से लग रहा है। और जैसे ग्रिल के चारों तरफ में देखोगे ना तो यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया हुआ है। जो गाड़ी की हेडलाइट्स हैं और जो गाड़ी के DRLs हैं ना, इनके ऊपर में जो ग्लास लगा हुआ है ये भी स्मोकी के अंदर में कर रखा है, जो कि देखने में बड़े लग रहा है। और जहाँ पे भी गाड़ी के अंदर में क्रोम का यूज़ था ना, जैसे आप यहाँ पे देखो बम्पर के अक्रॉस में, तो यहाँ पे भी क्या है ये स्मोकी इसके अंदर में कर दिया है। वैसे इस गाड़ी के अंदर में एडास भी आ जाता है लेवल 2 वाला, फ्रंट में पार्किंग सेंसर मिल जाता है और 360 डिग्री कैमरा भी जो है इस गाड़ी के अंदर में आप लोगों को मिल जाता है। अब साइड प्रोफाइल में चेंजेस की बात की जाए तो अब नीचे की तरफ में जैसे यहाँ पे क्रोम जो देख रहे हो ना, ये वही है स्मोक का इसके अंदर में कर दिया, पर जो विंडो के नीचे क्रोम लाइनिंग दे रखी है वो क्रोम ही है, उसके अंदर में कोई स्मोक ही नहीं किया। पर जो डोर हैंडल्स हैं इनके ऊपर में जो क्रोम दे रखा था ये भी इसके अंदर में यहाँ पे क्रोम का कर दिया गया है। ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड दोनों साइड में रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाएंगे गाड़ी को लॉक एंड अनलॉक करने के लिए। और दोनों ORVM के नीचे भी क्या है आप लोग को यहाँ पे कैमरा मिल जाएगा। गाड़ी की जो रूफ रेल्स है मेटल की यहाँ पे मिल जाती है और ये भी पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में कर दी गई है। पैनोरामिक सनरूफ तो भाई गाड़ी के अंदर में आती थी।
और अच्छी बड़ी जो है इस गाड़ी के अंदर में पैनोरामिक सनरूफ आप लोग को मिल जाती है। शार्क फिन का एंटीना भी जो है आप लोग को इस गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। जो आप ये अलॉय व्हील्स देख रहे हो ना, ये यहाँ पे ऑल ब्लैक कलर के अंदर कर दिए हैं। गुडईयर्स के टायर हैं और जो ब्रेक कैलिपर्स यहाँ पे हैं वो रेड कलर के इसके अंदर में कर रखे हैं। 18 इंच के अलॉय व्हील्स जो है गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। 215 55 और 18 इंच जो है इस गाड़ी के अंदर में टायर सेक्शन मिलता है। जो ये हेक्टर है 60 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में आती है, चाहे आप इसका पेट्रोल इंजन लो चाहे इसका डीजल इंजन लो। जैसे पीछे भी आप ये चीज़ देख रहे हो ना, यहाँ पे क्रोम आता था भाई नॉर्मल में, इसके अंदर में वही इसके अंदर में स्मोकी कर दिया। और जिसके अंदर में एग्जॉस्ट टिप है वो आप लोग को एक ही मिलती है जो कि लेफ्ट साइड में दी गई है। और ये दोनों चीज़ें ना ये वाला फेक टाइप की दे रखी है, इसके अंदर में वो स्मोकी से यूज कर रखा है। और जो हेक्टर की बैजिंग यहाँ पे दे रखी है ये भी स्मोकी के अंदर में कर रखी है। MG का लोगो भी स्मोकी है और जो यहाँ पे क्रोम लाइनिंग है ये भी इसके अंदर में स्मोकी कर रखी है। पूरी LED connecting tail lights भी जो है इस गाड़ी के अंदर मिल जाती हैं। पीछे की तरफ में defogger, wiper, high stop lamp और स्पॉइलर, ये सारी चीज़ें जो हैं आप लोगों को गाड़ी के अंदर में मिल जाती है। टेल गेट को ओपन करने के लिए यहीं पे स्विच भी मिल जाता है और इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड वाली टेल गेट जो है इस गाड़ी के अंदर में आ जाती है। सिक्वेंशियल इंडिकेटर भी जो है गाड़ी के अंदर में आ जाते हैं। 587 लीटर्स का इस गाड़ी के अंदर में बूट स्पेस मिलता है। और जो इसका पार्शल ट्रे जो दे रखे हैं ना, बेसिकली वो ट्रे नहीं है, ये फ्लैप टाइप वाला जो है इसके अंदर दे रखा है। 60-40 स्प्लिट सीटें भी गाड़ी के अंदर मिल जाती है। एलईडी में टेल लाइट, एलईडी में बूट लैम्प भी जो है इस गाड़ी के अंदर में आप लोगों को मिल जाता है। ये तो एक्सेसरीज का पार्ट होगा खैर। और यहाँ पे देखो एक्स्ट्रा सामान कैरी करने के लिए यहीं पे दे रखा है। और जो सबवूफर है उसकी फिटिंग भी यहीं पे ही की हुई है। जो स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट है वो गाड़ी के अंदर में नीचे की तरफ में की गई है। अब ना इसके इंटीरियर्स में दिखाता हूँ भाई कंपनी ने क्या क्या चीज़ें जो हैं इस ब्लैक स्टॉर्म आने के बाद में चेंज कर दी है। भाई ब्लैक कलर का ना ये चीज़ है, कोई सी भी गाड़ी हो ब्लैक कलर देखने में बहुत ज़्यादा शानदार सी लगती है। और गाड़ी को अनलॉक करते हैं पहले डोर पे देखो, डोर तो पूरा यहाँ पे वही है भाई, पूरा ब्लैक से कलर के आता था और ब्लैक ही कलर इसके अंदर में है। जैसे आप इसका ये वाला पार्ट देख रहे हो ना, तो ये यहाँ पे ग्रेइश टोन के अंदर में कर रखा है। और जो गाड़ी के डोर हैंडल हैं वो भी आप लोग को यहाँ पे ग्रेइश टोन में मिल जाएंगे। ये ना मैट फिनिश के अंदर में बेसिकली कर रखा है। इन्फिनिटी के स्पीकर्स जो हैं इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं, जिनकी क्वालिटी भाई काफ़ी ज़्यादा शानदार सी मिलती है। और यहाँ पे मेटल की स्कफ प्लेट भी आप लोग को मिल जाती है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट भी जो है इस गाड़ी के अंदर में आ जाती है। और जो सीट अपहोल्स्ट्री लेदर की यहाँ पे दे रखी है, जो कि ऑल ब्लैक कलर के अंदर में दी गई है। देखने भाई ब्लैक कलर का मतलब यूं लगा लो, कितनी भी तारीफ कर लो एक नंबर के लगते हैं। और इंटीरियर्स ऑल ब्लैक कलर के अंदर कर दिया ना, तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा बढ़िया हो गई कि इसको बार बार साफ करने की यहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे इसके ORVM control दे रखे हैं, ये बेसिकली फोल्ड एंड अनफोल्ड, ये एडजस्टमेंट के लिए, लाइट लेवलिंग के लिए, इल्यूमिनेशन के लिए और टेल गेट को ओपन करने के लिए जो यहीं पे मिल जाता है। इसके अंदर में आप लोग को डेड पेडल भी यहाँ पे मिल जाता है। अब बैठते हैं इंटीरियर्स में। अब देखो इस गाड़ी का जो स्टीयरिंग व्हील है वही आप लोग को
Today's weather is hazy sunshine, 35 degrees, Indian I offer.
भाई
Embrace all, experience something new.
सारी चीज़ें ही बताएंगे क्या। जो इस गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है वो आप लोग को लेदर रैप में यहाँ पे मिलता है। इसके ऊपर में म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल देखो इस साइड में दे रखे हैं, और इस साइड में जो क्रूज control है, इसके जो क्रूज कंट्रोल है वो आप लोग को यहीं पे ही सारे।
Please below the water tank. Please fuel your car.
इसके स्टीयरिंग व्हील जैसे आप लोग देखोगे ना तो ये लेदर रैप में आप लोग को मिल जाता है। इसके ऊपर में क्रूज कंट्रोल यहीं पे मिल जाएंगे, और इस साइड में म्यूजिक सिस्टम के लिए जो है गाड़ी के अंदर में कंट्रोल्स दिए गए हैं। और जो गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है वो सिर्फ टिल्ट ही एडजस्टमेंट के साथ में आप लोग को मिलता है, टेलीस्कोपिक वो जो है नहीं आती, यानी कि आप उसको रीच नहीं कर पाओगे। और जो एम्बिएंट लाइट है वो भी आप लोग को इस गाड़ी के अंदर में मिल जाती है। अभी देखो, अबे हो जा, ये देखो ये हो गई है इस गाड़ी की एम्बिएंट लाइट ऑन, यहाँ पे भी जो है दे रखी है, और इस साइड तक में जो है इस गाड़ी की एम्बिएंट लाइट यहाँ पे आ रखी है। ऑटो हेडलैम्प्स भी आप लोग को मिल जाते हैं, और जो ऑटो वाइपर्स हैं वो भी आप लोग को मिल जाते हैं। इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच भी जो है आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। इस गाड़ी के अंदर में ना पूरी डिजिटल में क्लस्टर भी आप लोग को मिल जाता है। इसके अंदर मैं इंफॉर्मेशन दिखाता हूँ भाई क्या क्या चीज़ें जो है ये शो कर देता है। ये देखो, चलते हैं नेक्स्ट पे। ये आपकी वार्निंग दिखा रहा है, ये फटीग ड्राइविंग दिखा रहा है। फटीग ड्राइविंग के अंदर जाते हैं, क्या चीज़ है। अच्छा ये ठीक है, ऑन ऑफ यहाँ से हो जाएगा। बैक, ये वार्निंग मैसेज यहाँ पे दिखा रहा है। ये आपका म्यूजिक का आ गया, ये आपका कॉल का आ गया, ये आपका नेविगेशन आ गया, और ये इसके एडास के लिए जो है यहाँ पे आ गया। बाकी फिर से जो है वही सेटिंग आ गई। स्पीडोमीटर और जिसका टैकोमीटर, दोनों चीज़ें ही आप लोगों को यहाँ पे डिजिटल मिलती है। और इंडिया की सबसे लार्जेस्ट टच स्क्रीन डिस्प्ले जो है आप लोग को यहाँ पे मिल जाती है। जैसे इसके क्लाइमेट कंट्रोल के लिए कंट्रोल है वो भी इसी के अंदर से ही आप लोग को कंट्रोल करना पड़ेगा। और मतलब बहुत बढ़िया सी देखो, मैं अब देखो जिस पैर में चलाना है ना, मैं नीचे करूँगा तो जो है ये पैर के अंदर में ऑन हो गया। भाई ये चीज़ ना बहुत मस्त सी लगती है, मतलब पूरी फीचरिस्टिक जो चीज़ है ना वो इसके अंदर मिलती है। वायरलेस चार्जिंग भी आप लोग को मिल जाती है, USB के लिए दे रखा है। और गियर नॉब देखने में कुछ इस तरीके का आप लोग को मिलेगा। इको मोड के लिए यहाँ पे बटन मिल जाएगा। इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक भी जो है आप लोग को मिल जाता है विद ऑटो होल्ड, ये front park with auto hold और ये फ्रंट पार्किंग सेंसर के लिए दे रखा है। ड्राइवर और पैसेंजर दोनों वेंटिलेटेड सीट है। ये AC max के लिए, हैजार्ड लैम्प के लिए, और ये ट्रैक्शन कंट्रोल के लिए जो है यहाँ पे स्विच दे रखा है। ये कुछ इस तरीके से करके काम करते हैं। प्रीमियमनेस जो है इस गाड़ी के अंदर में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन सी मिल जाती है। और एक और चीज़ है भाई, कंपैरिजन में जो गाड़ी आती है ना, आप हैरियर को लेके चल लेते हैं तो उसके अंदर में जो फिट एंड फिनिश है इतनी अच्छी नहीं मिलती है भाई, आप खुद बैठ के फील करना। पर इस गाड़ी के अंदर में जो फिट एंड फिनिश है ना भाई, एक नंबर की जो है आप लोग को यहाँ पे मिल जाती है। बेशक आप कोई सा भी गैप देख लो ना, तो वहाँ से वाइपर उठा दिखेगा ना कहीं जो पैनल गैप्स हैं उसके अंदर में कोई ग्लिच आप लोग को मिलेगा। ऊपर से जो इंजन नॉइस है और जो वाइब्रेशंस हैं वो भी इस गाड़ी के अंदर में इतनी नहीं आएगी। यहाँ पे आप लोग को पूरा सॉफ्ट टच का यूज मिल जाएगा। यहाँ पे जो है गाड़ी के अंदर में हार्ड प्लास्टिक का ही यूज मिलेगा। ग्लव बॉक्स अच्छा तगड़े से साइज का मिलता है। IRVM यहाँ पे ऑटो डे नाइट के लिए आप लोग को दे रखे हैं। और USB वगैरह ना इसके ऊपर में यहाँ पे नहीं दी गई है। ये इसका सनग्लास होल्डर भी जो है गाड़ी के अंदर में आप लोगों को मिल जाएगा।
अब टेप लगी हुई है इस वजह से नहीं खुल रहा। और जो सनरूफ की ओपनिंग है ना भाई, उसका तो कहना है क्या, एक नंबर की जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाती है। पैसेंजर साइड सनवाइज़र में मिरर लैंप दोनों चीज़ें मिल जाती हैं और ड्राइवर साइड सनवाइज़र में भी आप लोग को मिरर और लैंप यहाँ पे दोनों चीज़ें मिल जाती हैं। विजिबिलिटी वाइज एक नंबर है, अच्छी कमांडिंग सी पोजीशन जो है यहाँ पे आ रही है। और एक और चीज़ दिखाता हूँ भाई, जैसे जो ये वाला एरिया है और जो ये वाला एरिया है ऑलमोस्ट फ्लैट है, तो गाड़ी के अंदर बैठना और उतरना इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा आसान सा पड़ता है। अगर आप जो नॉर्मल गाड़ियाँ आती हैं उनके अंदर बैठना, एक बार इस हेक्टर के अंदर में ये चीज़ फील करके बैठना भाई, अलग ही पता चल जाएगा कि हाँ भाई इस चीज़ से कंफर्ट जो है काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे हो जाता है। और इसके पडल लैंप्स है ना, उसके अंदर में भी अलग अलग तरीके की लाइट जो है यहाँ पे ग्लो करने लग रही है। सेकंड रो में दिखाते हैं भाई, फर्स्ट रो में भी एडजस्टेबल है, सेकंड रो में भी 3 एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं, बीच में आर्म रेस्ट मिल जाएगा जो कि 2 ग्लास होल्डर के साथ में आता है। और जो इसका रेक्लाइनिंग एंगल है उसको भी आप अच्छा तगड़ा सा एडजस्ट यहाँ पे कर सकते हो। बिल्कुल फ्लैट फ्लोर जो है यहाँ पे मिलता है, तो गाड़ी के अंदर में 3 जने जो बैठेंगे बिल्कुल आसानी से यहाँ पे बैठ सकते हैं। मेटल की स्कफ प्लेट भी जो यहाँ पे मिल जाती है, पीछे भी स्पीकर और ट्विटर दोनों चीज़ें जो है गाड़ी के अंदर मिल जाती है। वही है, ये इतना पार्ट जो है पूरा लेदर का ही आप लोग को मिलेगा। और सनरूफ जो है ना पूरी इसके पीछे तक में आ रखी है, अभी कर्टन जो है पूरा खुला नहीं है, बाकी कर्टन जो है पूरा यहाँ तक में खुल जाता है। और वो कपड़ा टाइप से नहीं दे रखा, जो चीप सी क्वालिटी आती है ना वो इसके अंदर में नहीं दी गई है। जो रीडिंग लैंप्स हैं यहाँ पीछे मिल जाती है जो कि LED के अंदर में आप लोग को मिलती है। और यहाँ पीछे भी एयर के वेंट्स जो है यहाँ पे मिल जाते हैं और यहाँ पे एक USB के लिए भी मिल जाएगा। अब जैसे कंपैरिजन में हैरियर को लेकर चलते हैं, हैरियर में क्या है, यहाँ पे एयर के वेंट्स आते हैं तो उनकी जो फ्लो है इतनी तगड़ी नहीं लगती है कंपैरेटिवली जो सेंटर के अंदर में एयर के वेंट्स आप लोगों को मिलेंगे। और पीछे से कुछ ऐसे लगेगा Hector black storm का इंटीरियर्स देखने में। हेक्टर के अंदर में ना 2 इंजन मैंने आप लोग को बताए थे, इसके अंदर में 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन लगा हुआ है जो कि 143 PS power निकालता है और 250 NM का टॉर्क जो है आप लोग को निकाल के देता है। वहीं जो इस गाड़ी का डीजल इंजन आता है वो 2 लीटर का आप लोग को मिल जाता है जो कि 170 PS power और 350 NM का टॉर्क यहाँ पे निकाल के देता है। अब जैसे आप इसका इंजन देखोगे ना, वो इसमें देखो पूरी बहुत बहुत अच्छी तरीके से नीटली सा यहाँ पे पैक कर रखा है। सारे जो फ्लूइड्स वगैरह डालते हैं देखो उनकी पैकिंग एक नंबर की जो यहाँ पे कर रखी है। और इसके अंदर में जो वजन है भाई वो भी अच्छा खासा से यहाँ पे दिया गया है। तो गाइस ठीक है, यही सब कुछ था आज की इस video में। video पसंद है तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। जय श्री राम, जय बजरंगबली।